चीन में फैली नई बीमारी खतरनाक, कोरोना महामारी से की जा रही तुलना, डब्ल्यूएचओ ने कहा घबराने की जरूरत नहीं। जी हां, चीन में फैली रहस्यमयी बीमारी से निमोनिया के मद्देनजर यहां भी केंद्र सरकार अलर्ट जारी कर दिया है। चीन के बच्चों में यह रहस्यमयी सांस की बीमारी और निमोनिया बताया जा रहा है। बता दें, चीन में फैली बीमारी से यहाँ ज़्यादा घबराने की जरूरत नहीं है, क्योंकि अब तक किसी नए वायरस या पैथोजन के कारण संक्रमण फैलने की बात सामने नहीं आई है। एम्स के डॉक्टर संजय ने बताया है कि अभी तक चीन और डब्ल्यूएचओ की तरफ से जो बातें बताई गई है उसके अनुसार यहाँ संक्रमण फैलने का खास खतरा नहीं है, लेकिन सतर्कता जरूरी है। चीन की तरफ से रेस्पिरेटरी सिकाइट्रियल वायरस, इन्फ्लुएंजा व माइक्रोप्लाज्मा निमोनिया के संक्रमण होने की बात बताई गई। यह पुराने वायरस और बैक्टीरिया हैं। बता दें, माइकोप्लाज्मा निमोनिया का एंटीबायोटिक से इलाज किया जा सकता है, इसलिए ज़्यादा मौतें नहीं हो सकती। वहीं यहाँ भी इस तरह के संक्रमण होते हैं। सतर्कता और अस्पतालों में तैयारी जरूरी है, क्योंकि चीन का कोई भरोसा नहीं। वैसे कोई नया वायरस होगा तभी समस्या होगी। वहीं डॉक्टर जुगल किशोर ने कहा है कि कोरोना वयस्क लोगों को अधिक हो रहा था। वयस्क लोग यात्राएं अधिक करते हैं, लेकिन छोटे बच्चे विदेशों से यात्रा नहीं करते, इसलिए कोरोना की तरह चीन से दूसरे देशों में संक्रमण फैलने का खतरा नहीं दिखता। क्या है मामला? बता दें, चीन में तेज बुखार के साथ साथ सांस फुला देने वाली बीमारी के कारण हजारों बच्चे बीमार हैं। चीन के अस्पतालों में खाली बेड तक नहीं बचे हैं। वहीं कोरोना महामारी कितना खतरनाक है, इसके बारे में वान केरखोवा ने एक साक्षात्कार में इस रहस्यमयी बीमारी की तुलना कोरोना से करते हुए कहा है कि इस बीमारी की वृद्धि उतनी नहीं है जितना उन्होंने 2018-19 के दौरान देखा था। चीन में जो बीमारी फैली है उसमें बच्चों के फेफड़ों में जलन, तेज बुखार, खांसी और जुकाम जैसे लक्षण दिखाई दे रहे हैं, जिसे रहस्यमयी निमोनिया कहा जा रहा है।